दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का और आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरु। यहाँ पे आप लोगों के लिए एग्ज़ाम से रिलेटेड और एडमिट कार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती हैं और भी बाकी जानकारी मैं आप लोगों को देता रहता हूँ। तो यहाँ आज मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी के बारे में। एसएससी का जो पिछले वर्ष जो एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जारी हुआ था 2016 में एमटीएस का मल्टीटास्किंग सर्विसेज वाला, तो उसके जो है एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आ गया है। अब वो फिर से इस ईयर में जो है ऑनलाइन कंडक्ट होगा। बीच में ऑनलाइन हुआ था, एक दो दिन, चार पाँच दिन चला था और फिर वो बाद में जो है चलने के बाद फिर वो उसमें कुछ दिक्कत आई थी या कुछ लीक मीक हो गया था, क्या हो गया था उस वक्त, फिर उसको कैंसिल कर दिया गया था। लेकिन जो लोग उनके पास, जिन लोगों के पास जो है नोट वो नहीं आया है, मैसेज नहीं आया है उनके मोबाइल पर, तो उन लोगों को भी इसमें अवेयर रहना चाहिए। एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं, आज से एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं 16 तारीख से बिल्कुल, और आप लोगों को बिल्कुल तैयार हो जाना चाहिए एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि एग्ज़ाम अगर आपके पास मैसेज नहीं आया है तो आप जो है अपने सारे मित्रों को इसको शेयर कर दें, क्योंकि ये मैसेज नहीं आया है लोगों के पास तो उन्हें पता नहीं है कि एग्ज़ाम कब जो है होने वाला है। इसलिए आप लोग प्लीज़ उनको सबको शेयर ज़रूर कर दें। और फिर हम आपको यहाँ बताने जा रहे हैं कि important notice recruitment of constable and ये नहीं है, हमारा है important notice for MTS exam 2016। पहला हम ये पढ़ते हैं नोटिस जो है important notice for MTS exam 2016। देखते हैं क्या है ये नोटिस, और click here for important notice revised, इसको डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या है इस नोटिस में। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो है ये भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग और इम्पोर्टेंट नोटिस देखिए, multitasking non technical staff commission examination 2016 revised schedule of examination. Candidates may refer to the important date notice dated 1st of September 2017 intimating therein the revised scheme of examination and dates of re-examination of multitasking non-technical staff examination 2016 to be held in computer based mode. जो कंप्यूटर बेस्ड मोड में एग्ज़ाम होगा, पहले ऑफलाइन होता था लेकिन फर्स्ट टाइम सीबीटी हो रहा है, इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो रहा है। और the said examination which was scheduled from 16/9/2017 to 26/10/2017। पहले इसकी जो डेट अनाउंस की गई थी वो 16/9/2017 से 26/10/2017 तक की गई थी, लेकिन अब इसको कर दिया गया है 16/9/2017 से 31/10/2017 तक। तो अब ये चलेगा 16/9/2017 से 31/10/2017 तक। 16 तारीख को पहला पेपर आज हो चुका है। दो शिफ्टों में एग्ज़ाम हो रहा है, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट हो चुकी है, और which includes 4 additional days सत्ताईस, उनतीस, तीस और इकतीस। ठीक है, तो ये आपको एक नोटिस ये मैंने दिखाया। इसके अतिरिक्त और कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये एक और नोटिस है दोस्तों, और इसमें देखिए ये लिखा है मल्टीटास्किंग स्टाफ गैर तकनीकी परीक्षा 2016, अभ्यर्थी मल्टीटास्किंग स्टाफ गैर तकनीकी परीक्षा 2016 प्रश्न पत्र एक के संबंध में दिनांक 23/5/2017 की आयोग की विज्ञप्ति को देखें, जो आयोग की वेबसाइट पर अपलोड की गई थी, जिसमें सभी पाँच दिन अर्थात तीस, चौदह, अट्ठाईस और चार छः, अट्ठाईस, तीस चार दो हज़ार सत्रह से लेके चार छः दो हज़ार सत्रह और ग्यारह छः दो हज़ार सत्रह के लिए परीक्षा को निरस्त किए जाने की सूचना दी गई थी। आयोग ने मल्टीटास्किंग स्टाफ गैर तकनीकी परीक्षा दो हज़ार सत्रह प्रश्न पत्र एक की पुनः परीक्षा नीचे दी गई योजना के अनुसार कंप्यूटर आधारित पद्धति में दिनांक सोलह नौ दो हज़ार सत्रह से छब्बीस दस दो हज़ार सत्रह तक आयोजित करने का निर्णय लिया है। तो ये विषय रहेंगे, ये प्रश्नों की संख्या रहेगी, सामान्य अभ्यर्थियों के लिए कुल समय अवधि नब्बे मिनट की रहेगी और दृष्टि दिव्यांग और प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात से पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए कुल समय अवधि 120 मिनट की रहेगी। सामान्य बुद्धिमत्ता और तर्क शक्ति के 25 प्रश्न रहेंगे, संख्यात्मक अभिरुचि के 25 प्रश्न रहेंगे, सामान्य अंग्रेजी के 25 प्रश्न रहेंगे और सामान्य जानकारी के 25 प्रश्न, टोटल 100 प्रश्न रहेंगे। और ठीक है, ये सब जानकारी है। और देख लेते हैं आप लोगों के एडमिट कार्ड्स के बारे में थोड़ा। दोस्तों यहाँ पर ये download admit cards for recruitment to the post of multitasking non technical staff in different states and union territories 2016 to be held from 16/9/2017 to 27/10/2017. You can download your admit cards from here. If your admit card will not be here, you will get an, a notification when your exam will be and, uh, which shift, so you can, uh, inquire about your exam. Um, you will not be able, if you will not be able to download your admit card, uh, and the date will appear here, uh, from which date you can, uh, able to download your admit card. So now we are clicking here. So there, ये देखिए एडमिट कार्ड को जो है डाउनलोड करने का तरीका है। स्टेटस ऑफ कैंडिडेट, आप अपना जो है रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर से और date of birth, select your exam centre code से भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। और अगर आपके पास अपना रोल नंबर नहीं है तो आप अपना नाम, फादर का नाम, पहले चार कैरेक्टर डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के या एग्ज़ाम सेंटर डाल के यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे अगर आपका एग्ज़ाम अगर अभी अभी नहीं है, हालांकि बहुत एग्ज़ाम चलेगा लंबा, तो अभी आपको अगर एडमिट कार्ड अगर आपका डाउनलोड नहीं होता है तो आपको फिर उस पर एक पेज पे दिख जाएगा कि आपको कब आप कब से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो फिर आप अपना एडमिट कार्ड वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। उस डेट के बाद आप कोशिश करिए आपका एडमिट कार्ड हो जाएगा डाउनलोड। और एग्ज़ाम जो है शुरू हो गए हैं, सोलह तारीख से एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं। बहुत लोगों को सूचना नहीं है, इसलिए आप लोग शेयर ज़रूर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, जिसलिए सबको जो है सूचना मिल जाए, क्योंकि फॉर्म बहुत पहले इसके डल गए थे, एक वर्ष से ज़्यादा का समय बीत चुका है और सभी लोग भूल गए हैं फॉर्म डालने के बाद कि कोई हमने फॉर्म शायद डाला भी था कि नहीं डाला, इसलिए आप लोग इसको जो है शेयर कर दें उनके बीच में कि इनको पता लग जाए कि भाई एग्ज़ाम जो हमने बहुत एक साल पहले फॉर्म डाले थे, अब वो एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उसके लिए तैयार वो पहले से ही हो जाएं। और हालांकि तैयारी को भी, तैयारी तो करते ही रहते हैं, लेकिन फिर भी उसके लिए अपनी तैयारी में एक नई जान फूंक दें, क्योंकि एग्ज़ाम अब बिल्कुल नज़दीक आ गए हैं और एग्ज़ाम आपके हैं ही, अब इस महीने तक हो जाए, इस महीने और अगले महीने तक आपके एग्ज़ाम जो है कंप्लीट हो जाएंगे एमटीएस के ये। तो और देख लेते हैं एमटीएस के एग्ज़ाम के बारे में थोड़ा सा। आ, इसका जो है फर्स्ट शिफ्ट में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे, थोड़ा सा उनके बारे में और मैं आपको बता दूं कि जो पहली शिफ्ट आज आयोजित हुई है 16 तारीख को, उसमें क्या-क्या जो है क्वेश्चन किस टाइप के पूछे गए हैं, वो पूरी जानकारी मैं आपको आज एक मिनट दे देता हूँ, है ना। तो दोस्तों मेरे पास ये SSC MTS tier 1 के क्वेश्चन है कुछ शिफ्ट 1 के। तो शिफ्ट 1 में ये क्वेश्चन कुछ पूछे गए हैं। इसमें से पहला क्वेश्चन है which of the following was recently awarded the Bharat Ratna. Bharat Ratna से अभी हाल ही में किसको अवार्ड, अवार्ड दिया गया है, तो वो हैं एक मदन मोहन मालवीय जी और अटल बिहारी वाजपेयी जी। दूसरा पूछा गया था which neighbouring country second name is Burma, किस जो हमारी पड़ोसी एक और कंट्री का जो है नाम बर्मा है, तो वो म्यांमार है आंसर। और अगला एक पूछा गया था 2019 cricket world cup will be held in which country, किस कंट्री में होगा, तो वो होगा वेल्स, इंग्लैंड एंड वेल्स में 30 मई और से 15 जुलाई 2019 के बीच। How many houses are there in Indian constitution, Indian constitution में कितने हाउसेस हैं, तो parliament of India, the constitution of India which came into force from on 26 January 1950 provides for a bicameral parliament consisting of the president and two houses known as the council of states, Rajya Sabha and the house of people, Lok Sabha. आपको पता है लोकसभा और राज्यसभा दो हाउसेस हैं आ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के according. Blindness is caused by, blindness किसकी कमी से होती है, deficiency of vitamin A. Which of the following roots are not eatable, कौन सी जड़ इसमें से खाने योग्य नहीं है, किसकी जड़, तो कैरेट जो है इसकी खाते हैं, रेडिश की खाते हैं, वीट की जड़ हम नहीं खाते हैं। और one one question about temperate zone, temperate zone के बारे में एक क्वेश्चन आया था, ohm S, ohm is the SI unit, ohm जो है वो किसकी एसआई यूनिट है, तो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है ना, विद्युत प्रतिरोध की जो है एसआई यूनिट है। ये यूनिट याद कर लें आप अब बिल्कुल अच्छे से, क्योंकि ये एग्जाम में आने वाली है, ये एमटीएस का एग्जाम अगर आप दे रहे हैं तो। Who was the inventor of the barometer, barometer के इन्वेंटर कौन थे, तो Evangelista Torricelli. Which vitamin is responsible clotting of blood? Blood का थक्का जमने के लिए किस कौन सा विटामिन जो है, के विटामिन है ना। Which of the following lies between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में एक एक क्वेश्चन आया था। और in which historic age the use of stones started, stone की यूज कब से स्टार्ट हुआ, मतलब पास पत्थर का, तो पाषाण युग से स्टार्ट हुआ यानी stone age. What happens when fluoride and sodium are combined, sodium और जो फ्लोराइड जो इनको मिलाया जाता है क्या बनता है, तो सोडियम फ्लोराइड बनता है। What is the place of Mercury in the solar system, solar system में मरकरी का जो है प्लेस कौन सा है, तो the first place Mercury is the planet in our solar system. It is the smallest of the eight planets, it is also the closest to the sun. Sun के सबसे क्लोज है और स्मॉलेस्ट है एट प्लेनेट में, ये सबसे बिल्कुल नज़दीक है हमारे सन के। Which of the following is Greco Buddhist art, ये आया था। Constitution came into existence on which date, ये क्वेश्चन आया था। Amalgam contains which main element, ये अमलगम के बारे में आया था। अमलगम में जो मेन मेन एलिमेंट कौन सा होता है, है ना, तो इसको बिल्कुल पढ़ लीजिए आप, केमिस्ट्री बहुत अच्छे से पढ़िए, है ना। What is the SI unit of conductance, conductance की जो एसआई यूनिट के बारे में पूछा था, siemens symbolized S is the standard international SI unit of electric electrical conductance, ये याद रखें। The archaic term of this unit is on the mo O मोह ओम स्पेल्ड बैकवर्ड्स, है ना, मतलब मोह बोलते हैं इसको, ओम बोलते हैं ना। What is national income आया था। What is N N P calculated, how is N N P calculated, which scheme is related to physical aid of B P L, B P L के जो फिजिकल एड से रिलेटेड कौन सी स्कीम है। Vayoshri Yojana scheme providing physical aids to citizens living senior citizens belonging to B P O, ये मुझे ये क्वेश्चन में related to physical aid to B P L, physical aid to senior citizens from B P L category, ऐसा होना था क्वेश्चन। चलिए ठीक है, लेकिन ribs are connected to which part of human, ribs जो है स्टर्नम से connect, human have 24 ribs, 12 pairs, the first 7 sets of ribs known as true ribs, also known as vertebrosternal ribs. तो ये आप जो बायोलॉजी केमिस्ट्री सब अच्छे से पढ़ लें और ये सब इसमें आ रहा है। और भी जो चीज़ आपको चाहिए होगी एम टी एस से रिलेटेड वो S S C M T S की प्लेलिस्ट में जाके देख लेना। और आज से मैं आपको वीडियो एम टी एस की भी देते रहूँगा। एम टी एस में जो आ रहे हैं क्वेश्चन, हर दिन का एक वीडियो बना के आप लोगों को मिलता रहेगा। और S S C M T S का जो एग्ज़ाम जो है स्टार्ट हो गया है, सभी ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग जाए। कई लोगों को बिल्कुल सुप्त अवस्था में उनको पता नहीं है कि S S C M T S का एग्ज़ाम आने वाला है, एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया है।